मार्केट के नंबर्स जो हमें शरद बताएंगे। शरद गुड मॉर्निंग, बताएं कौन से रिजल्ट्स हैं आपके पास?
Good morning Mansi. तो सबसे पहले टाटा कॉफ़ी के आंकड़ों के पे फोकस करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेवेन्यू लगभग ग्यारह परसेंट का जो है ग्रोथ का एक्सपेक्टेशंस है। एबिटडा में लगभग अठारह परसेंट का उछाल आया है और याद रखिए अब श्रीलंका क्राइसिस के कारण जो है एक पॉजिटिव रिएक्शन जो है स्टॉक में देखने मिल सकता है when it comes to exports. इसके अलावा वी एस टी इंडस्ट्रीज़ भी फोकस में रहेगा। सिन गुड्स की कंपनी है, यहाँ पे अच्छे नतीजे देखने को मिले हैं। एबिटडा में लगभग आठ परसेंट का उछाल और पैट में ऑलमोस्ट बीस परसेंट का उछाल है। Macrotech developers already fourth quarter की अपडेट बहुत स्ट्रांग आई थी और यहाँ पे नतीजों में भी दिख रही है। ऑलमोस्ट रेवेन्यू छत्तीस परसेंट ऊपर है, एबिटडा और पैट में भी एक अच्छा उछाल देखने मिला है और आगे जाते हुए बुकिंग्स में भी मैनेजमेंट कमेंट्री पॉजिटिव रही है। महिंद्रा लॉजिस्टिक्स के भी है अच्छे नतीजे देखने को मिले हैं। रेवेन्यू लगभग दस परसेंट का ग्रोथ देखने मिला और एबिटडा जो ऑपरेटिंग नंबर्स है यहाँ पे भी उन्नीस परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है। और अगर ओवरऑल ग्लोबल जो इंडियन मैक्रो फैक्टर्स की बात करें तो यहाँ पे बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट मिल रही है, जिसके कारण लॉजिस्टिक्स कंपनीज, एक्सप्रेस कंपनीज इन stocks में तेज़ी और मोमेंटम दोनों काबू है। अब A U small finance bank में भी अहम दो खबर है, नतीजे तो स्ट्रॉन्ग आए हैं। इसके अलावा कंपनी ने एक आप कह सकते हैं bonus issue one is to one का भी अनाउंसमेंट किया है। इंटरेस्ट इनकम जो है लगभग उनतीस परसेंट ऊपर है, net interest income almost तैंतालीस परसेंट और पैट दो गुना हो चुका है। तो ज़रूर जो है आप जो है एसेट क्वालिटी में भी इंप्रूवमेंट देखने मिला है। जी एन पी और N N P A ratio में जो है अच्छी इंप्रूवमेंट देखने मिली है। यूनाइटेड ब्रूरीज़ के बारे में बात करूंगा, यहाँ पे भी स्ट्रॉन्ग नंबर्स आए हैं। सिन स्टॉक है और रेवेन्यू लगभग एक पॉइंट तीन परसेंट ऊपर है और मार्जिन्स हालांकि लगभग फ्लैटिश रहे हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट बात है कि वॉल्यूम ग्रोथ है वो सात परसेंट का आया है और ये बहुत अच्छी वॉल्यूम ग्रोथ है। मैनेजमेंट की जो गाइडेंस है स्पेशली समर सीजन में वो भी स्ट्रॉन्ग लग रही है। हालांकि ग्रॉस मार्जिन्स में तीन सौ तीस बेसिस पॉइंट्स का जो है दबाव देखने मिला। तो ये सारे जो stocks थे आपके कैश मार्केट में थे और कुछ अन्य stocks थे जो आपके B F S I space से नहीं रेगुलेटेड थे, तो ये सारे stocks में ओवरऑल मिक्स नतीजे देखने मिले हैं।
के तमाम नंबर्स जिस पर आज फोकस रहेगा। इसके अलावा शरद खबरें फिर आज कौन सी हैं जिस पर हमें नजर रखनी है?
जी बिल्कुल, सबसे पहले रिलायंस का खबर रहेगा। यहाँ पे जो है कंपनी ने अबू धाबी केमिकल डेरिवेटिव्स के साथ एक एग्रीमेंट करार किया है, जहाँ पे केमिकल जोन है अबू धाबी में, वहाँ पे जो है एक जॉइंट वेंचर प्रोडक्ट करेंगे और एक प्रोडक्शन फैसिलिटी रहने वाला जहाँ पे क्लोर अल्कली और जैसे इथिलाइन जैसे जितने भी केमिकल्स हैं इन पे जो है काम किया जाएगा और टोटल इन्वेस्टमेंट है लगभग टू बिलियन डॉलर्स का है। और दूसरा स्टॉक रहेगा फोकस में वो है विप्रो। यहाँ पे बड़ी एक्विजिशन आई है राइजिंग इंटरमीडिएट होल्डिंग्स में लगभग पाँच सौ चालीस मिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट है विप्रो में। अब ये एक्विजिशन के कारण जो उनकी जो सैप कंसल्टिंग है उस पर जो एक बहुत अच्छी इम्पैक्ट पड़ेगी कंपनी को। ये डील क्लोजर जो है पहले तिमाही वित्त साल दो हज़ार तेईस तक कंप्लीट हो जाएगा। Bajaj Finance भी फोकस में रहेगा।
इनके नतीजे तो आए थे, लेकिन एक और इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट आया कि लगभग ढाई सौ करोड़ वो इन्वेस्ट करने वाले उनके होम फाइनेंस के आर्म पे, तो ज़रूर स्टॉक पे फोकस रखिएगा। जाइडस लाइफ साइंस भी फोकस में रहेगा। यहाँ पे उनको दो जो टू डोज वैक्सीन की जो डी सी जी आई से जो है अप्रूवल मिल गई है और ये जो दो डोज की रेजिमेंट है बारह साल से ऊपर के लोगों के लिए जो है लागू होने वाली है। और आखिर में मैं बात करूंगा ओमैक्स के बारे में। यहाँ पे जो है चार सौ चालीस करोड़ रुपए का फंडिंग आ गया है वार्डे पार्टनर से। देखा जाए तो small cap micro cap stock है, लेकिन स्टॉक में बहुत पॉजिटिव रिएक्शन जो है आज देखने मिल सकता है। और ये जो फंड्स की यूजेज होगी आपकी कंस्ट्रक्शन और डिलीवरी ऑफ प्रोजेक्ट और एग्जीक्यूशन में होने वाली है।
ओके, तो ये सारी की सारी खबरें हैं और आप देखिए, आप जैसे जैसे नंबर्स रिजल्ट्स आते हुए दिख रहे हैं, रिजल्ट्स और